हेलो दर्शकों, welcome back to my channel. तो दर्शकों, आज मैं बात करूंगा priceholepx100air rifle PX100 की और इसकी क्या स्पेसिफिकेशन है, सबसे पहले वो मैं आपको बता देता हूं। इसका जो पावर सोर्स है पीसीपी है और मैकेनिज्म साइड लीवर लोडिंग है, मतलब इसको साइड से लोड किया जाता है। और कैलिबर जो है इसका 4.5 mm है, मतलब इसकी बैरल का जो बोर है साढ़े चार एम एम है। वेलोसिटी है इसकी 259 एम पी एस बटे आठ सौ पचास एफ पी एस और एम पी एस और एफ पी एस का मीन्स मैं पहले आपको बता चुका हूँ। और मैक्स प्रेशर है इसका 200 बार, मतलब जब आप इसको लोड करते हो तो इसकी हवा जो है 200 से अप नहीं होनी चाहिए। और वेट है 2.75 के जी का, तो लाइट वेट गन है। टोटल लेंथ है 920 एम एम और बैरल लेंथ है इसकी 500 एम एम, तो मतलब 3 फुट लंबाई है लगभग इस गन की और 20 इंच की बैरल है। और शॉट मतलब एक बार हवा भरने से आप इसमें 80 शॉट फायर कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों मैं इस गन में हवा ही भर रहा हूँ और काफ़ी अच्छा इन्होंने इसको पंप दिया हुआ है। और इसका जो पंप एक्शन है, अगर इसमें आप हवा धकेलते हो तो 200 से आप इसकी हवा नहीं होनी चाहिए। वैसे तो यहाँ पे मैं 200 अप कर रहा हूँ आपको सिर्फ इंट्रो दिखाने के लिए। अगर 200 से ज़्यादा हवा इसमें फील होती है तो इसके बाल टूटने का खतरा रहता है, जो इसके पंप एक्शन में बाल लगा होता है वो भी टूट सकता है। तो दोस्तों जब तक हवा नहीं भरती है आप चैनल को कर लो बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब, क्योंकि मैं यहाँ पे हमेशा ही यूज़फुल कंटेंट अपलोड करता रहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हवा का प्रेशर जो है 200 से अप कर दिया है हमने, 200 से अप हो चुका है हवा का प्रेशर। इससे आपको फायर करके भी दिखाया जाएगा। तो ये इसकी मैगज़ीन दी हुई है कंपनी ने, काफ़ी अच्छी मैगज़ीन है। और 10 पैलेट इसमें आते हैं और आप मतलब एक बार में 10 राउंड फायर कर सकते हो। जब आपकी मैगज़ीन लोड होगी तो आप 10 राउंड फायर इसमें कर सकते हो आराम के साथ। और दोस्तों आज से पहले आपने ज़्यादातर जो एयर राइफल है उसमें ब्रेक बैरल देखा होगा, मतलब उसको कोक किया जाता था। लेकिन ये जो गन है इसको हवा के साथ चलाया जाता है और इसमें जब एक बार हवा भरती है तो आपको तो ये पता है कि 80 राउंड फायर आप कर सकते हो। और ये इसका वोल्ट एक्शन लगा हुआ है, मतलब वोल्ट का इन्होंने सिस्टम दिया हुआ है, इसे लीवर भी बोला जाता है और ये साइड लीवर है।
और जब भी आप इसको आगे धकेलते हो तो जो पैलेट होता है वो इसकी बैरल में मैगजीन के ज़रिए आगे तक पहुँचता है और नीचे से हवा इसको प्रेशर देती है कुछ इस तरह से। आप देखते रहिए, यहाँ पे हम टेलीस्कोप को सेट कर रहे हैं। अब इसमें हम फायर करेंगे तो आप देख सकते हो काफ़ी दूर तक ये हिट करती है टारगेट को। वैसे तो जो कंपनी ने बताया हुआ है कि ये लगभग 45 या 50 फुट तक हिट करती है, लेकिन मैक्सिमम जो रेंज में ये जाती है 60 फीट इसकी मैक्सिमम रेंज है। दोस्तों अगर इसमें सिंगल पैलेट फायर करनी हो तो एक छोटा सा चेक पीस है, वो अभी मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ। तो इसको लगाने के बाद पैलेट डाला जाएगा और आगे तक वैसे ही धक्का दिया जाएगा साइड लीवर से और आसानी के साथ फायर हो जाती है। और इसका जो ग्रिप स्टॉक और क्लासिक स्टॉक और ट्रिगर मैकेनिज्म है बहुत ही बढ़िया बना हुआ है। दूसरा इसकी खासियत ये भी है, एक और खासियत है इसकी, अगर आप सिलेंसर के साथ फायर करते हैं तो काफ़ी कम आवाज़ ये निकालती है और अगर सिलेंसर को खोल के फायर किया जाए तो बहुत बड़ा धमाका होता है, जो कि बंदर या किसी भी जानवर को डराने के लिए काफ़ी है। और दोस्तों इस गन की और भी ढेरों जानकारियां हैं, वो हम आपको कभी फिर बताएंगे। तब तक आप वीडियो को कर दो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर।
तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो यार एक यूनिक सा कमेंट कर देना, ताकि आप और हम अच्छी तरह से आपस में जुड़ सके। वीडियो वॉच करने के लिए थैंक यू, बाय बाय। मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में। Bye bye everyone.